बेटा कब, बेटा कभी मान लो क्वेश्चन में आ जाए डिस्टेंस ट्रेवल्ड, तो वो कैसे निकालोगे?
हम्म। हम्म।
ऐसे कह सकता हूं कि मान लो किसी पाथ के अलोंग कोई पार्टिकल चल रहा है, तो ये डिस्टेंस हो गया dx, ये डिस्टेंस हो गया dy, और ये डिस्टेंस हो गया, ये लेंथ हो गया dl।
हम्म।
तो मैं कह सकता हूं dl is equal to under the root of dx का स्क्वायर प्लस dy का स्क्वायर, इसको इंटीग्रेट कर दो तो क्या मैं कह सकता हूं पाथ लेंथ आ जाएगी। Is that fine?
Yes.
That, that is how you can find path length of any curve. हाँ या ना? कि कोई भी कर्व दे दिया, ये कह दिया भाई y equal to some fx, और अब कह रहे हैं कि भाई इस कर्व के अलोंग लेंथ निकाल दो कि यहां से यहां के बीच में, हाँ या ना?
हाँ।
तो कैसे निकालेंगे?
हाँ।
तो इस पर्टिकुलर इंटीग्रल को सॉल्व करके निकाल लोगे, हाँ या ना? ये डिस्टेंस निकलेगा, ये डिस्टेंस निकलेगा।
हाँ।
इसको लिखने का एक और तरीका भी है, इसको लिखने का एक और तरीका भी है। ऐसे कह दो कि छोटा सा लेंथ इज स्पीड इनटू छोटा सा टाइम, इंटीग्रेट कर दो तो भी डिस्टेंस आ जाएगा।
हाँ।
यहाँ पे वेलोसिटी मत कर देना प्लीज, क्या करना, स्पीड, हाँ मॉडुलस लेना है उसका।
स्पीड मॉड we.
हालांकि वो ये अगर तुम राइट हैंड साइड को देखोगे तो ये इंटीग्रल सेम बन रहा है, ये इंटीग्रल सेम बन रहा है, ये इंटीग्रल सेम इसलिए बन रहा है क्योंकि तुम अगर इसको dt से डिवाइड कर दो, इसको dt से डिवाइड कर दो और इसको फिर मल्टीप्लाई कर दो dt से, तो ये जो क्वांटिटी है ये क्या बन गया, x कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी का square plus y component of velocity का स्क्वायर, तो दैट is बेसिकली, और उसका अंडर द रूट, तो बेसिकली हाँ, तो, तो v मैग्नीट्यूड हो गया ना बेसिकली, और v मैग्नीट्यूड इनटू dt का इंटीग्रल इज L।
हम्म। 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 हाँ, मॉड्यूलस। हाँ।
ठीक है। अब मान लो जैसे कोई कह दे कि प्रोजेक्टाइल मोशन है, कि प्रोजेक्टाइल मोशन है, ऐसी है, प्रोजेक्टाइल फेंकी हमने, हमने एंगल थीटा पे, स्पी-, स्पीड u से फेंकी एंगल थीटा पे, तो हमसे पूछा गया कि यहां पर, यहां से t जीरो से ये टाइम t पे यहां पहुंच गया, तो इसने डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया, इसने डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया, कैसे निकालेंगे?
हम्म।
L is equal to integral of velocity का x कंपोनेंट तो ux होगा और y कंपोनेंट चेंज होता जाएगा, वो हो जाएगा uy माइनस gt
speed. हाँ। जी, जी।
का under the root into dt, time हो जाएगा जीरो से लेकर two u y by g.
टाइम ऑफ फ्लाइट।
हाँ।
ये क्या चीज निकली है? ये डिस्प्लेसमेंट नहीं निकला, ये डिस्टेंस निकला है, ये पूरा लेंथ निकला है, हाँ या ना?
हम्म, हाँ।
ठीक है, I am not going to solve this, मतलब this this obviously this integral, तुम ट्वेल्थ क्लास को पास कर चुके हो तो यू नो कि this integral is not one of the nice integrals, okay.
हाँ। हम्म,
ये आई थिंक रटा हुआ टाइप का इंटीग्रल नहीं होता, कुछ रटे हुए होते हैं, x square plus ए स्क्वायर का रूट, उस टाइप का इंटीग्रल बन गया, हाँ या ना?
हाँ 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 हाँ।
अब अब मैं सोच रहा हूँ कि किसी क्वेश्चन में ये चीज कभी यूज करी है क्या हमने?
हम्म।
कभी करी है? कभी ये ये फॉर्मूला यूज किया हो तुमने? दो साल से तैयारी कर रहे हो, कभी ये यूज किया हो या ये फंडा यूज किया हो?
मॉड वी डी टी यूज किया है मुझे याद आ रहा है, लेकिन अ, कोई पैराबोला जैसा कोई कुछ नहीं किया मैं। कॉम्प्लेक्स नहीं।
पैराबोला में, पैराबोला में नहीं किया है। मैं बताऊं कहाँ पे क्या होगा, सोचो जरा। सर्कुलर मोशन, वो जो रोलिंग विदाउट स्लिपिंग होती है, उसमें अगर पेरीफेरी पे एक पॉइंट ले लेते थे तो याद आ रहा है वो साइक्लॉइड मोशन करता था।
हाँ हाँ। हम्म। राइट।
साइक्लॉइड नहीं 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 पता।
नहीं नहीं, मैंने पूछा था एक बार सर से, लेकिन उन्हें कुछ, मैं बोला सर्कल, बोला नहीं कोई और तरह का
अ, नहीं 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 नहीं, कर्व बनेगा, साइक्लॉइड बनेगा। कौन सा कर्व बनेगा? साइक्लॉइड बन, साइक्लॉइड बनेगा, ठीक है।
साइकिल।
मैं तुम्हें दिखाता हूं जरा, होल्ड करो,
हाँ कोई कुछ बोलता नहीं है।
ठीक है। अब इधर, अब इधर देखो, ये साइक्लॉइड है, जो रेड कर्व है ना, ये साइक्लॉइड है,
हाँ हाँ।
ठीक है। तो जो पेरीफेरी वाला पॉइंट है, जो ये पाथ फॉलो करेगा,
ओ, हम्म। हम्म।
वो उसको साइक्लॉइड बोलते हैं, ठीक है।
ओके, डेफिनेशन ही है ये।
और हाँ, ये डेफिनेशन ही यही है कि भाई this is the curve traced by a point on, लिखो देखो ना definition.
O.
In geometric cycloid is a curve traced by a point on circle as it rolls along a straight line without slipping. और जो साइक्लॉइड का जो ये पाथ है, इसका डिस्टेंस का लेंथ पूछ लिया कि एक साइक्लॉइड में वो पार्टिकल कितना डिस्टेंस चला, डिस्टेंस not displacement, distance कितना चला।
ओ। हम्म। हम्म।
I think वो एट आर आता है, रेड वाले कर्व की लेंथ एट आर आती है। ये मैं अभी, अभी प्रूव करके दिखाऊंगा तुम्हें, ठीक है।
ओके।
तो लेट अस सी, मैं यहां पे आया, ऐसी है, ऐसी है, रोलिंग विदाउट स्लिपिंग कर रहा है, तो ये एक्स कोऑर्डिनेट ले लो, ये वाई कोऑर्डिनेट ले लो, ये velocity of centre of mass VCM ले लिया, इसका रेडियस are है और एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा है। तो हम ये कह सकते हैं v equal to r omega is the condition of rolling without slipping. चलेगा?
हाँ।
टी जीरो पे इस वाले पॉइंट को का मोशन देख रहा हूं मैं, टी जीरो पे ये यहां पे है,
हम्म।
कुछ देर बाद ये सर्कल यहां पहुंच जाएगा, टाइम टी पे। और हम ये कह सकते हैं ये पॉइंट ऐसे हो जाएगा, ये एंगल थीटा हो जाएगा टाइम टी पे, चलेगा?
हाँ।
ये वाला पॉइंट पी है वो यहां पहुंच गया, इस पी के कर्व को ही तो साइक्लॉइड बोल रहे थे।
हाँ।
और साथ में ये भी कह सकता हूं टाइम टी पे ये जो डिस्टेंस है ये कितना हो जाएगा, V, V T, V C M T, और ये कितना हो जाएगा theta equal to omega T, theta equal to omega T, ठीक है कि नहीं है?
बिल्कुल। omega. हाँ।
अब यहां पर मान लो पैरामीट्रिक फॉर्म, हमें मालूम है पी पॉइंट का मोशन कैसा है, साइक्लॉइड। अगर कोई कहे कि साइक्लॉइड की पैरामीट्रिक फॉर्म क्या होगी, can I talk about the parametric form in terms of T या थीटा?
हाँ। hmm.
पी पॉइंट का कोऑर्डिनेट निकाल लो, पी पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट कितना है, V T, V T minus R sine theta, सही है? नहीं, ये डिस्टेंस तो हो गया वी टी और ये डिस्टेंस हो गया आर साइन थीटा,
ठीक है।
तो उसका एक्स कोऑर्डिनेट हो गया V T minus I R sine theta. V को लिख देना आर ओमेगा, तो R omega T minus R sine omega T. This is x coordinate as a function of time. Happy?
Yes.
और अगर मैंने x as a function of theta निकाला, वो भी पैरामीट्रिक फॉर्म हो गई, तो क्या बोलते हैं, ओके ओमेगा टी को थीटा लिख दिया, तो ये हो जाएगा R theta minus R sine theta, चलेगा?
हाँ।
वाई कोऑर्डिनेट, वाई कोऑर्डिनेट कितना हो जाएगा, R minus R cos theta, या y as a function of t कितना हो जाएगा, R minus R cos omega T, ये भी चलेगा।
हाँ।
ये मैंने, मैंने पैरामीट्रिक फॉर्म बता दी किस चीज की, साइक्लॉइड की,
ओके।
सही है?
हाँ हाँ।
अच्छा, मान लो अब मुझे डिस्टेंस निकालना था, डिस्टेंस कवर्ड इन ऐसे कुछ मोशन बन रहा था ना, जैसे ये पेरीफेरी पे कोई पॉइंट था तो वो अजीब से ढंग से चल रहा था ऐसे, हाँ या ना? ये लेंथ एल निकालनी है।
हाँ।
इस लेंथ एल का मतलब है टाइम हो जाना चाहिए जिसमें एक पूरा चक्कर काट जाए, that is two pi by omega, हाँ या ना?
hmm,
इतने टाइम में मुझे इंटीग्रल निकालना है।
हाँ।
किस चीज का इंटीग्रल निकालना है? डीएक्स कितना हो गया? डीएक्स हो गया R omega dt minus R sine का डिफरेंशिएशन हो गया cos omega t into omega into D T. D Y कितना हो गया? dy हो गया zero minus R minus sine omega t into omega, सही है,
हाँ। हाँ।
into D T, into D T. तो अब हमारे पास एल हो जाएगा integral of under the root of D x का स्क्वायर प्लस डी वाई का स्क्वायर, ये भी चलेगा।
हाँ।
रुक जाओ, ये इरेजर के साथ किसने छेड़छाड़ करी है भाई। ओके, सो ये पेपरों का टाइम होता है ना, यहाँ पर इस टाइम पे सब लोग ना कंस्ट्रक्शन चालू कर देते हैं अपने घर पे। I don't know why, what is wrong with them. तो आर ओमेगा कॉमन ले लिया, आर ओमेगा कॉमन ले लिया, one minus cos omega t, इसका कर दिया स्क्वायर, प्लस आर ओमेगा फिर कॉमन ले लिया, साइन ओमेगा टी, इसका कर दिया स्क्वायर, इंटू डी टी बाहर ले लिया। हाँ या ना? टाइम हो जाना चाहिए जीरो से two pi by omega. R omega बाहर आ गया, आर ओमेगा बाहर आ गया, under the root of two minus two cos omega t, तो ये आ गया two into two sine square omega t by two, half angle formula लगा दिया, इंटू डी टी कर दिया।
यस, समझ।
इससे आ गया two R omega, two R omega sine omega t by two integral d t, zero से लेकर टू पाई बाय ओमेगा। सही है यहाँ तक?
हाँ।
ये आ गया two R omega divided by omega by two, sine का इंटीग्रल हो गया minus
cos.
Cos two pi by omega into omega by two minus cos of minus cos zero, ये कॉस वन एट्टी बन गया, that is minus one, minus minus plus one हो जाएगा, फिर माइनस माइनस वन टू हो जाएगा, और ये ओमेगा से ओमेगा कट गया। अच्छा, मेरे को इसका मतलब सही याद था, साइक्लॉइड का लेंथ, साइक्लॉइड का लेंथ एट आर होता है, इसका ऊपर वाला हाईएस्ट पॉइंट पे रेडियस ऑफ कर्वेचर शायद फोर आर होता है।
हाँ, एल इक्वल टू एट।
रेडियस, अब तुम कहोगे रेडियस ऑफ कर्वेचर कैसे निकाल सकते हैं, वो मैंने लास्ट टाइम बताया था, लास्ट टाइम बताया था, एक, एक जनरल फॉर्मूला कराया था मैंने।
हाँ हाँ हाँ।
रेडियस ऑफ कर्वेचर का फॉर्मूला होता है one plus d y by d x की पावर स्क्वायर की power three by two upon d square y upon d x square. सही है?
हाँ।
थ्री बाई टू अंदर था या बाहर था?
बाहर।
बाहर था ना, ठीक है।
हाँ।
गॉट इट और नॉट?
Yes yes.
बाहर।
अच्छा बाय द वे ये मैंने किस तरह से किया, d x square plus d y square का अंडर द रूट का इंटीग्रल। एक और चीज बताओ, जो यहाँ पर ऊपर आए हम, यहाँ पर, यहाँ पर इसकी वेलोसिटी लिख सकता हूं,
हाँ। हाँ।
इस पॉइंट की वेलोसिटी कैसे? इसकी वेलोसिटी हो जाएगी translational v and rotational tangent के अलोंग आर ओमेगा,
वेक्टर। हाँ।
सही है।
हाँ।
ये एंगल हो गया थीटा, तो इसका मतलब ये हॉरिजॉन्टल से बनाएगा थीटा, तो एक्स कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी कितना आएगा? बड़े ध्यान से करना है।
माइन
एक्स कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी ये आ जाएगा v minus r omega cos theta, and velocity का वाई कंपोनेंट क्या आ जाएगा? R omega sine theta.
Sine theta.
इसका मतलब वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट तो आ गया v minus r omega cos theta, v को लिख सकता हूं r omega into one minus cos theta, and velocity का वाई कंपोनेंट आ गया आर ओमेगा साइन थीटा।
हाँ।
और एल क्या था? एल था हमारा integral of magnitude of velocity dt।
हाँ।
Magnitude of velocity निकालोगे तो क्या आएगा? आर ओमेगा बाहर आ जाएगा, अंदर अंडर द रूट बन जाएगा two minus two cos theta, theta को लिख देना omega t into d t, integral zero से लेकर two pi by omega.
cos.
I think that is one and the same thing.
हाँ, सेम सेम।
हाँ, लेकिन मेरे को वेलोसिटी लिखने का मन था
हम्म।
इसलिए करवा दिया,
ठीक।
ठीक है।
हम्म।
मन भी तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है ना, मन की बात करते हैं ना हम,
हाँ।
किसी दिन समझोगे, ठीक है। मन की बात बहुत जरूरी है।